हेलो दोस्तो मैं रमन और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चानल डोगर्थ पर दोस्तो आज आपके लिए मैं एक वीडियो लेके आए हूं जो एच्छली की एक फीडबैक वीडियो है एक क्लाइंट है तो मिश्टर गोरव उन्होंने मुझे एक और मुझे एक व्लॉग चाहिए था और यह कोई ऐसा नहीं था कि एक साल या छे महीने से मैं तलाश रहा था तो पंद्रा साल होगे क्योंकि पहले पेरेंट्स की विज़से हमने कभी रखा नी हूं उसके बाद थोड़ा स्पेस था स्पेस का इशू था तो उसकी विज़स तो उसके बाद मेरे खाल से मोता भी आशा है कि साथ एक आसपास तो कंपनी का भी हमारा ओफिस बद था तो हमने सुचे कि यह सही टाही में कि हम अपने लिए प्लोग रख सकते हैं तो फिर हमने तकरीपर कम से कम साट सतर बीडर्स देखे और मैं खुद गया था बिल्कि कह अपने सारे मैंने ऐसे भी देखे जो एनिमल्स दॉक्टर्स थे जो उनके पास भी हमने खुद्धे देखे लिए कि उनकी केर नहीं तो आप एकीन मानोगी कि जो दॉक्तर थे वो भी एक उनको भी चाली-चाली 30-30 दिन के खुद्धों को ऐसे सेज के लिए बेच रहाला कि तो फिर ऐसे भाई ने भी काफी साथा सर्च किया तो ऐसे करते करते तो भाई को रमन है हमारे आपे जिनका यूटूब चैनल है डौगर तो भाई ने उनसे बात की तो फिर एक तो रमन का निचर दी काफी टीक लगा क्योंकि उसके पास एक डौग था कि अभी यह थोड़ सारी कवर कर लेता है तो इस बंदे का भी ठीक लगा बाकी सारे बंदे तो बेचने के लिए थे तो ब्रीडर की सबसे बड़ी तो मैंन चीज अगर आप पोई भी डोग लो तो ब्रीडर बहाँ स्यादा इंपोर्टन है तो भाई की ब्रीड के बाद जो मेंजर काम है वो है तो आज इसको बिजनस लोगों ने बना दिया है, तो इसको बेचूंगा ली क्योंकि अभी यह चोटा है, तो आप इसको महीने बादाना अब देखो, अगर ब्रीडर में लाला चोटा तो वही भी बोल देता है कि हायर मेरा तो पुट अभी करा में बेच दूगा, तो अब काफी ताइम हमने भी फिर चोचा था कि हमें ठीक लगा, डॉग भी हमने जेका ठीक लगा, उसके बाद काफी हमने मिकलब प्रॉक्सी में जब वह दो महीने का हो गया था, तो हमने डॉग लिया था रमन से, और अब रही बात ब्रीड की तो मैं जिस कलोणी में रहता हूं पुरक्षेत्र में तो उसके आजपस काफी लोग उने कुटे रखे हो है, जब में रखे हो है, और मैं तो चार आपको प्रूफ दोगा कि यह ब्रीड कैसी है, कैसी ही नहीं है, पहले चीज तो मोस्ट लविंग डॉग है, आप इसको रखो हो है, जैसे थोड़े पेरेंस के रहती है, तो उसके बाद उनको कोई ऐसा चाहिए, जिसके साथ उनका थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन रहे, ताकि इसके आप खेट पे रहे तो मैं उनकी के पास इनको स्टार्टिंग की सितनी भी वेक्सिनेशन थी वहीं से गरवाई, तो ऐसा नहीं है कि एक बार, दो बार, कम से कम तीन, चार बार हो गया है, डॉक्टर ने खुद ही बोल दिया था, कि भई, यह हैवी बोन डोग, बहुत अप अप्छा डोग है, अगर आपको सेल करना है तो बहुता हो, और तो और मैं आपको बताता हूँ कि हम दो चार पार ऐसा हुआ है कि काभी सार लोगों ने वहाँ पे हमें आफर भी किया था, लोग कह रहे थे कि हमें 30,000 में आप सेल कर दो इसको, हम इसको ले ले लेंगे, ठीक है, और भी पार ले आप कोपा मुदी इसको रहे था रहता हैं और पॉप्हर स्यून जाएं सेल होती है, पतली खिली है और थाथे कि अगर हम, आप तो गली में भी लोगों इसको कहते हैं, आप जैसे कि कल भी साहर किलता समय तो अपर लेकर नहीं गया, तो लोग कहते हैं और भी कहते ह कि अगर आप रमन से दोग लेंगे पेरे साब से बहुत ही अच्छा डिसिजन होगा आपके सामने लाइव एक्जामपल अगर आप इसकी बीड देख लो इवन डॉक्टर ने भी बोला हुआ है कि इसकी बीड बहुत अच्छी है डॉक्टर से बेटर कुछ नहीं कह सकता तो का अगर इसको की खरीब लें लेकिन हम अपशी बादा पेचेंगे इस देख देख लिए महीने का है सिर्फ छे महीने का है और ऐसा नहीं है अभी आपको वैसे थोड़ा सा पो लग रहा है बड़ा नौटी है सारा दिन खेलता रहेगा सारा दिन दूसरी एक और चीस वापको अगर हम जैसे रात को सोने के लिए लाइट आफ कर से मेरे रूम में सोता है यह आपको कभी डिस्टर्ब नहीं करेगा कभी हमेशा लाइट ओफ हो गई इसको बता लगए कि आप सो रहे हो तो यह भी चुपचट है चितना मची खेल रहा हो लेकुल अकाफी हो चुपच़ अगर नहीं कभी इसमें डिस्टर्ब किये दिन में हो सुधा हा थोड़ी शी शुरारते करेगा वह तो वैसे भी सबको चाहिए होता है तो गरवालों को अच्छा भी लगता है और रही कूर चीज हमीं लगता था कि स्टार्टी में हमें लगता था कि जैसे हम जिस दिन आउट आया कि भाई इसके कान खड़े नहीं हो रहे है स्टार्टिंग में तो फिर मैंने जोच है कि क्योंना दॉक्तर से कंसल्ट करूं तो मैंने फिर दो तिन दॉक्तर से कंसल्ट किया एक चंडिगर थे में कुछ नोन में और एक बने यहां भी होगा उसके यह इसके यह और इसके कान का बता चुका हूँ दूसरी बात इसकी हवीट का बता चुका हूँ तो मेरे इसापसे है बहुत अछ्य और मने टो और था यह चेटिपकर कि कमोकिनों सुनगा और उसको यूज़ी संस्क्राइब करें दूर रहा है इसके क्रशल कर ये अप्रिशल कर नहीं नह तो दोस्तों कैसे लेगी आपको ये वीडियो कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो क्रिप्या लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले मैं आपके लिए नहीं नहीं डोक्स की वीडियोज लगता रहता हूं तेंक्यो दोस्तों